तो गाइस शुरू करते हैं। बहुत सारे लोगों का प्रश्न ये रहता है कि btth के बाद क्या, और बहुत सारे लोग मेरे पास आ जाते हैं नॉवेल के एक्सप्लेनेशन के लिए, जैसे कि btth rebirth या btth FlameEmperor. हालांकि FlameEmperor मैंने खुद ही एक्सप्लेन किया है, पर वो फैन फिक्शन है, न कि एक्चुअल ऑथर का नॉवेल है। यानी कि किसी फैन ने ये btth rebirth हो या सुप्रीम वर्ल्ड करके या FlameEmperor, इन लोगों ने लिखा है। तो इसलिए आज मैं पूरी चीज़ें, यानी btth के बाद आपको क्या देखना है, सेम ऑथर की कौन सी नॉवेल है, सभी यहाँ पर बता देता हूँ। तो वैसे तो btth को टियान काओ डाओ ने लिखा है और इनको यहाँ पर हेवनली सिल्क वर्म पोटैटो के नाम से भी जाना जाता है। तो अगर आपने btth देख लिया है तो इसके बाद आप या इसके साथ में ही martial Universe देख सकते हो। और इन दोनों को कंप्लीट करने के बाद, या अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो साथ में आप legends of yaolao ये भी देख सकते हो, जो कि फ़िलहाल मैंने इसे एक्सप्लेन कर दिया है। इनको देखने के बाद आप the great ruler देख सकते हो, क्योंकि ये भी सेम ऑथर का ही नॉवेल है। और बिना martial Universe पढ़े great ruler उतना समझ में नहीं आएगा, क्योंकि इसमें xaioyan और lindong दोनों की स्टोरी है, साथ में एक नया हीरो इंट्रोड्यूस होता है Muchen करके। अब इन तीन चार नॉवेल को कंप्लीट करने के बाद आपको देखना चाहिए ड्रैगन प्रिंस युआन, जो कि टियान काओ डाओ ने ही लिखा है। और यहाँ पर हमें एविल क्लैन की शुरुआत कैसे हुई थी उसके बारे में पता चलता है। तो ड्रैगन प्रिंस युआन भी xaioyan वगैरह से रिलेटेड रहते हैं, हालांकि ये पचास हजार साल साल पहले पहले रहते हैं। ड्रैगन प्रिंस युआन देखने के बाद टियान काओ डाओ की दो और नॉवेल्स हैं, हालांकि इनका अभी तक इंग्लिश ट्रांसलेशन नहीं आया मेरे हिसाब से। इसके बाद आता है हेवेंस लिस्ट करके, जिसमें कि Muchen की बेटी का स्टोरी है और साथ में xaioyan के पोते वगैरह lindong के इसमें रहते हैं। आखिरी सीरीज का जो नॉवेल है वो है battle through the heavens return of the beast, जिसमें शायद हमें xaioyan वगैरह और बाकी लोग देखने को मिलेंगे। वैसे टियान काओ डाओ की एक और नॉवेल, उसका भी इंग्लिश ट्रांसलेशन चल रहा है, जिसका नाम एब्सोल्यूट रेजोनेंस है। और इसकी स्टोरी अगर आप पढ़ोगे थोड़ा भी तो इसमें जो मेन कैरेक्टर है ली लुओ, उसके माँ बाप अचानक से गायब हो जाते हैं और किसी से फाइट कर रहे हैं एक अलग डायमेंशन में। तो मे बी मुझे ऐसा लगता है कि शायद ये लोग भी एविल क्लैन से ही फाइट कर रहे होते हैं। तो शायद जब ये नॉवेल खत्म होगा तो मे बी इसका भी कनेक्शन इन सभी से जुड़ने वाला है। तो उम्मीद है कि आप मुझसे कोई भी FlameEmperor या btth rebirth या सुप्रीम वर्ल्ड ऐसे करके बहुत सारे फैन फिक्शन हैं, उनके बारे में नहीं बोलेगा, क्योंकि वो ऑफिशियल नॉवेल्स नहीं है। तो फिलहाल मैं अपने फर्स्ट वाले चैनल पर, जिसको कि हम एन अल्केमिस्ट भी कहते हैं, वहां पर मैं ड्रैगन प्रिंस युआन शुरू करने वाला हूँ। मिलते हैं फिर एक नए Video के साथ।